हाई दोस्तों विल्कम बैक टू दो चटपट टोई टीवी मैं आज आपके लिए लाया हूँ एक कमाल धमाल तिन कैन रोबोट तो आज हम इस किट को यूज करके इस तरह का एक तिन वाला रोबोट बनाने वाले हैं तो वीडियो लाज तक जरूर से देखना गाई और वीडि आजाती है इसकी सारी चीजें तो चलिया इसे ओपन कर लेते हैं और हमारा रोबोट बनाते हैं तो इसे मैं यहां से ओपन कर लेता हूँ तो दोस्तों अभी तक चैटपट टोई टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज जलनीसे सब्स्राइब कर लेना साथ में बैल आ तो इसके अंदर सारी चीज़ें दी गई है हमें रोबोट किस तरह से बनाना है तो यहां पर इसके सारे पार्ट की चीज़ें लिखी वी है हमें इसके अंदर क्या-क्या पार्ट मिल जाते हैं तो यह देख सकते हो दोस्तों सारे पार्ट निकाल लेते हैं चलिए पहले जल्द तो देख सकते हो, तो इन सारे 50 parts को जोड़ कर हम आज बनाएंगे, इस तरह का एक चलने वाला robot और गाईस ये robot बैटरी से चलता है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर से देखना है, आपको बहुत मजा आने वाला है आज ये वीडियो में, तो दोस्तों पहले हम इन parts की quality देख देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही अच्छी quality का plastic यूस किया गया है, इन सारी parts को बनाने के लिए, ये देख सकते हो, ये है robot के legs, और ये can hold करने के लिए holder भी दिया गया है, और इसके ice button वाले ice भी दिये गया है, देख सकते हो दोस्तों, और hands के लिए use करने के लिए straws भी द बनाते हैं अभी हमारा robot, तो वीडियो धैन से देखना दोस्तों, और वीडियो last तक जरूर से देखते रहना, तो दोस्तों ये रहा इसका main frame, तो इस frame पे ही सारी चीज़े फिट हो जाती है, तो हम पहले ले लेंगे ये दो holders, पहले जो, शवाणना खिखना, और दंगा बंडे लेमा looks का जा का संहिक का जरू. पजय ही पजय है झाल झाल तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो मैंने इसकी मोटर भी फिक्स कर दी है यहां पर और इसके गेर्स भी लगा दिये है तो अभी इसका connection दे देते है तो मोटर से एक black wire जा रहा है और एक red wire जा रहा है तो यह है battery holder battery holder से भी आपको एक red wire जाएगा एक black wire आएगा यहां पीछे तो आपको motor से जो red wire आ रहा है और इस switch से जो black wire आ रहा है दोनों को जोड़ना होगा इस तरह से हम जोड़ देंगे इन दोनों wires को और इन दोनों wires को और हमारा connection हो जाएगा fix तो यहां पर मैंने दोनों wires को दे दिये हैं connections तो अभी इन wires को यहां पर इस तरह से connect करना होगा guys हमे तो यह देख सकते हूँ यह plastic वाले screws दिये जाते हैं इसके साथ तो हमें इससे इस तरह से लगाना होगा इसके अंदर ताकि wires बाहर ना आ जाए कर दो हो पना हमें झाल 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 यहां पर देख सकते हो गाइस इसके आइस भी मैंने यहां पर इसके अंदर से फिट कर दिये है वाव यार अभी देख सकते हो क्या बढ़िया दिकरा है हमारा रोबोट तो चलिए अभी इसके हैंड्स भी लगा देते हैं यहां पर तो हैंड्स के लिए मैं श्ट्रॉस मिल जाते हैं तो इन श्ट्रॉस को मैंने यहां पर fit कर देना है इस तरह से तो इसे भी लगा देता हूँ यहाँ पर इस तरह से देख सकते हो गाइस यह flexible है इस तरह से bend हो जाएंगे यार मुझे लगता है इसके hands बहुत जादा बड़े हो गए है तो straws को यहाँ से थोड़ा सा cut कर लेंगे पहले और देख सकते हो गाइस इस अब देख सकते हो दोस्तों बहुत ही सही साइज लग रहा है इसके hands का तो अब इस पैनर को इसके hands में लगा देते हैं यहाँ पर इस तरह से तो इस वाले spanner को भी लगा देता हूं मैं यहाँ पर वाव दोस्तों अल्मोस्ट कम्प्लीट हो चुका है यार हमारा robot अभी सिर्फ हमें इस वाले coke के can को इसके अंदर लगाना है और हमारा robot हो जाएगा ready दोस्तों यह रोबोट को चलाने से पहले हम दे देंगे shout out उसके बाद में robot को नीचे भी चला के देखेंगे robot किस तरह से चलता है तो वीडियो लाश्ट तक जरूर से देखते रहना तो यह थी हमारी लाश्ट वाली वीडियो amazing microscope invented by Indian scientist दोस्तों आपने अभी तक यह वीडियो नहीं देखे तो यार जाकर जरूर से देख लेना बहुत ही कमाल का और बहुत ही low price वाला microscope यहाँ पर मैंने आपको unbox करके बताया था तो चलिए यहाँ पर आपने लोगों ने किये है 1.3 के likes दोस्तों मैं यहाँ पर चाहता हूँ आप ज़रूर से इस वीडियो पर 4000 likes कीजे और अपना support दिखाए चटपर toy tv को तो चलिए आपके comments भी देख लेते हैं तो यहाँ पर म अभी हम ले लेते हैं अगर दोस्तों आपका नाम उसमें नहीं आता है तो हैर बिल्कुल भी निराश मत होना मैं सभी लोगों के नाम लेने के लिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ यहाँ पर जिसने भी किये हैं comment सभी को shout out और सभी को thank you तो यहाँ पर पहला नाम आ जाता है साक्षी सेटी दिलीप चावडा आर्यन बोर फेजान अंसारी विद्या काले रितेश बंसल मनिश कुमार निशान कुमार के हेमलता रिड़ी मनिश राइकर नीला अक्तर अक्की एंड आरोही निंजा गेमर्स मीन सेट, सबीना यासमीन, अंशच सिंग, प्यूष गराई गेमिंग, बिश्वजीत चक्रबोर्ती, आर्यन, युग, जीटिये गेमर, हरे कृष्णा एक्स्परिमेंट्स, भाविक गांधी, मनोश तिवारी, पुष्पा, नायक, श्रीकान दास, सम्रता गोश, आयुष भरद स्वाज, अन्मोल, अरोरा, नंदा, कालेना, बिट्टु, कुमार, थाइंक्यू दोस्तों इतने जबर्दस कमेंट करने के लिए आप लोगों का, अगर दोस्तों आप भी चाते हो, मैं लूँँ आपका नाम, नेक्स्ट वाली वीडियो में तो आर इस वीडियो पे ज़रू देख सकते हो, इसके हैंड्स को आप चाहें किसी भी दिशा में मोड सकते हो, क्योंकि यहां पर बहुत ही फ्लेक्सिबल वाले स्ट्रॉस दिये हुए हैं, मैंने उसी से इसके हैंड्स बनाए हैं, और आप देख सकते हो, इसके आइस भी आप चाहें, इस तरफ भी मोड सकते बहुत ही flexible eyes भी बनाए हैं मैंने इसके लिए अच्छा, वाती कि मैं की बनाए हैं लानी और्यवान मैं झाल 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 दोस्तों मुझे पूरी उमीद है कि आपको ए टिन कैन रोबाट बहुत पसंद आया होगा यार मुझे तब बहुत मजाया इसे बनाने में और इसे नीचे चलाने में दोस्तों आपने देखा होगा ये रोबाट इस तरह खड़ा होकर भी चलता है और इस तरह से लेट कर भी बहुत ही जबर्दस तरीके से चलता है बहुत ही इंप्रेसिव लगा यार मुझे ये टिन कैन रोबाट आप अगर इसे बाई करना चाते हो तो बाई दिंग आपको नी नेक्स्ट वाली वीडियो में और कुछ धमा के दार टोइस के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तों